सनातन धर्म में भगवान शिव को मानने और उनकी आराधना करने वाले अनेक भक्त हैं। मान्यताओं के मुताबिक भगवान शिव की श्रद्धा भाव के साथ पूजा करने से सभी पापों से मुक्ति मिलती है और व्यक्ति को मोक्ष प्राप्त होता है। भारतवर्ष में भगवान शिव के मुख्य रूप से बारह ज्योतिर्लिंग है, जो देश के कोने-कोने में भव्य मंदिरों के रूप में स्थापित है। भगवान शिव के इन बारह ज्योतिर्लिंगों का एक अपना ही अलग महत्व है और इन ज्योतिर्लिंगों के दर्शन करने के लिए भारतवर्ष के कोने-कोने से श्रद्धालु आते हैं और इन्हीं ज्योतिर्लिंगों में से एक है मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग। आपको बता दें, मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग भगवान शिव का एक प्रसिद्ध ज्योतिर्लिंग है और ये ज्योतिर्लिंग आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी के तट पर स्थित है। भारतवर्ष में इस ज्योतिर्लिंग को दक्षिण भारत का कैलाश भी कहा गया है। मान्यताओं के अनुसार इसके दर्शन मात्र से ही सभी लोगों की मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। हिंदू धर्म पुराणों में बताया गया है कि मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग में भगवान शिव और माता पार्वती की संयुक्त रूप से दिव्य ज्योतियां विराजमान है। हिंदू धर्म में मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग को बहुत ही पवित्र ज्योतिर्लिंग माना गया है। वहीं श्री शैल पर्वत पर स्थित ये ज्योतिर्लिंग भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है और ऐसा माना जाता है कि इस पर्वत पर जो भी व्यक्ति भगवान bholenath की पूजा करता है उसे अश्वमेध यज्ञ के बराबर फल प्राप्त होता है और उसकी सभी मनोकामनाएं शीघ्र ही पूरी हो जाती हैं। आपको बता दें, मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग का इतिहास उस पौराणिक कथा से जुड़ा हुआ है जब भगवान शिव के दोनों पुत्र कार्तिकेय और गणेश में इस बात की शर्त लगी थी कि उनमें से बड़ा कौन है। नहीं, भगवान कार्तिकेय का मानना था कि वह भगवान गणेश से बड़े हैं, जबकि गणेश जी कहते थे कि वह कार्तिकेय से बड़े हैं। और इस बात पर माता पार्वती और भगवान शिव ने कार्तिकेय और गणेश से कहा कि जो भी पृथ्वी की परिक्रमा लगाकर सबसे पहले हमारे पास आ जाएगा वही बड़ा होगा। और इस बात को सुनकर कार्तिकेय अपनी सवारी मोर पर बैठकर पृथ्वी की परिक्रमा करने निकल गए, लेकिन चूहे की सवारी करने वाले भगवान गणेश के लिए ये काम मुश्किल था। भगवान गणेश बुद्धि के दाता माने जाते हैं, इसलिए उन्होंने अपनी बुद्धि का उपयोग किया। इसलिए उन्होंने अपनी बुद्धि का उपयोग किया और माता पार्वती और पिता शिव की सात बार परिक्रमा की और इस तरह वे पृथ्वी की परिक्रमा से प्राप्त होने वाले फल के अधिकारी बन गए। वहीं जब कार्तिकेय पृथ्वी की परिक्रमा कर वापस आए तब ये सब देखकर वे चौंक गए गुस्से में विशाल पर्वत की ओर चल दिए का और कार्तिकेय को मनाने के लिए माता पार्वती भी पर्वत पर पहुंची। इसके बाद भगवान शिव ने वहां ज्योतिर्लिंग के रूप में प्रकट होकर अपने दर्शन दिए। तभी से शिव का ये ज्योतिर्लिंग मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग के नाम से व्याख्यात हुआ। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए देखते रहे n27bhakti।